देखिए हम लोग पढ़ रहे थे करेंट एलेक्रिसिटी के बारे में इसके बारे में आप सबके पास नोट्स है जिनके पास नहीं है मैंने बताया था कि टेलिग्राम पर मैंने टेलिग्राम कर दिया है ठीक है अईये देखिए इस चैप्टर के पहले हिस्से को हम लोग समाप्त कर चुके हैं आपको याद होगा मैंने बताया था कि इस चैप्टर के पहले हिस्से में हम कंड़क्शन औफ करेंट की बात करें यानि current का flow किस तरह से होता है और conduction of current इन conductors की बात करेंगे खास करेंगे यानि एक conductor के अंदर current का flow कैसे होता है और जहां तक कि हमने इसमें जाना कि इसमें electron drifting करता है जिसकी वज़े से current flow होती है क्या ये बास सच है और हमने ohms law के बारे में भी पढ़ लिया था मैं उसके बाद आपको बता रहा था कि कौन कौन से यंत्र है सरकिट में क्या क्या चीज़े हैं जो इस्तमाल की जाती है सबसे पहला मैंने register बताया था तो मैंने आपसे ये कहा था कि register कोई नया device नहीं है बलकि एक conductor जिसमें resistance हो वही register सही है और दूसरी चीज़ मैंने आपको बताई थी capacitor capacitor के बारे में बता ये दिया था कि वो एक arrangement है दो प्लेटों का जिसके बीच में field को trap कर लिया जाता है और मेरी बात अभी capacitor को लेकर के पूरी नहीं है मैंने एक बात और बताया था कि capacitor के लिए जो capacitance होता है वह प्लेट के एरिया पे प्लेट के सेप्रेशन पे और प्लेटों के बीच में बहुत अच्छा बताए मैंने मौजूद इस medium पर भी निर्भर करता है अगर मैं एक डायलेक्ट्रिक कॉंस्टेंट के वाला material इंसर्ट कर दूँ तो पारलेट का कैपसटेंस केसी हो जाता है क्योंकि डायलेक्ट्रिक मीडियम डालने से और इसलिए के पड़़ता है इतनी बाते जानते हैं क्या इतनी बाते आपके समझ में आ गई थी अरे हां या ना बोलो मेरा हुए कोई दिक्कात नहीं अब charging charging के बारे मैं बात करूँगा और capacitor में energy मतलब capacitor की बाकी बाते में बात में करूँगा ठीक क्योंकि मैंने आपसे कहा है कि थोड़ा सा सर्किट के लिहांस से मैं पढ़ाता चलूँगा है तो अभी हमारा पहला आइटम क्या था रेजिस्टर था दूसरा आइटम क्या था केपैसिटर राइट अब एक बात और समझ नहीं है अपने को हमारे पास तीसरा आइटम है सेल कौन है रेजिस्टर करेंट का इस्तमाल करेगा क्यापैसिटर भी करेंट का इस्तमाल करेगा लेकिन तीसरा आइटम है हमारे पास सेल जो की current को produce करेगा यानि मुझे कहना चाहिए कि वो source of बहुत बढ़ियां बताये इनने current source of current देखिए source की खासियत क्या होनी चाहिए source बस एक काम कर दे तो काम हो जाए माल लीजे मेरे पास एक conductor है राइट और मुझे इसमें current flow करानी है तो मुझे कोई ऐसा आइटम जोड देना है जो इनके छोरों के बीच में potential difference ला दे क्या कर दे यही तो काम करना मुझे who will be the source who create, who develop a potential difference across the terminals English बोला मैंने आप थोड़ी सी English ही जादा बोलूगा मैंने पी नहीं रखी है क्योंकि उसकी वाद English जादा बोलते हैं क्यों विश्यक भाई आप तो जानते हैं नहीं जानते हैं कोई बात नहीं छीकों मौद आशीवाद बताये जैं तो भाई और मैंनो हमको कुछ ऐसा चाहिए होगा जो उसके ट्रमिनल के बीच में क्या कर दे वह ही हमारे लिए क्या हो जागा सोर्स अगर माल लीजे मैं कंड़क्टर लूँ और कोई ऐसा सर्कुट ही ले लूँ जिसमें दो बिंदू के बीच में potential difference और वहां दो चार चुआ दू चुआना इस नॉट इंग्लिश अगर दो चार मैं हाँ चट करा दू कर रहा है कोई टच करा दू चुआ दू तो करेंट फ्लो करेगा बहुन मरे वे लोग इस पर यस थोड़ी बोलना था इस पर नो बोलना तो क्या करेंट फ्लो करेगा बहन करेंट फ्लो करेगा ये फोन आपका है इसे रख लिजा आज कर सब्जी वाले भी लेके गूमते हैं सब्जी वाले ही बैठें समयाग नहीं है अरे सुनो तो करेंट फ्लो कराने के लिए अब सवाल हुता है potential difference कैसे है आईए cell के बारे मात को cell किसे कहते है what is cell basic unit of life कोई बोल ला है कौन बोल ला है आपने बोला बेहन खुदी तुम basic unit हो और क्या तुमसे बड़े चैने वाले है cell क्या है सुफियन में बताएं देखिए आज की class में मैं पूरा मामला खतम करूँगा और मैंने पहले भी कहा है कि मैं इस chapter में थोड़ा सा समय लूँगा क्योंकि ये चार question देता है और अच्छे question देता है तो मैं इसको भगाऊंगा नहीं हाँ दो तरह की होती है कौन दो तरह की होती है और मैं पूछा हूँ सेल क्या होता है तुम बोले दो तरह की होती है है छीक है आदी बात करी नहीं आधी बात नहीं करी यहां लेकिन मौलिक बात कर दी नदेग्व के कैैसी अरेंजमंट है एक अरेंजमंट है यह क्या है चीक है अरेंजमंट आफ सम कंपोनेंटhake difficultんです इन्टू chemical energy और चेमिकल अनरजी इन्टू जो एलेक्ट्रिकल को चेमिकल मतल्ड लेक्ट्रिक और जो चेमिकल झाल, झाल, छिर संट्रिक और मतल्ड भिलड है, है रिमिकल चत्रिकल को चेमिकल चेमिकल छो हुझाए, है ने ने जन्टू धिमिकलराश ख gust बましょう शूढ ख depending हैं, हैं लो जो एम जो ख मिलना बजाताए, और जो बम झैंट्रिकल को चानल, भाल, हम और व एक औरो खम खागी और झाल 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 म्सल झाल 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 डैश लगा के लिखेगा इसमें एक दो लाइन है बोलू झाल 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 झा प्रेशर प्रेशर के बदलने का कोई इफेक्ट नहीं आता है मेरे भाई यह ठीक बात है शुड़ाइ प्रोसीड फर दे नेक्स्ट चलिए दूसरा लिखेगा क्या इफेक्ट आफ टैंपरेच्छर लिख लिख लिजेगा और इंक्रीजिंग टैंपरेच्छर defenders on increasing the temperature velocity of sound increases velocity of sound increases and yc versa नीचे लिख लीजेगा व दिर्टि पर पॉर्टि व दिर्टि पर पॉर्टि ठेक अगली लिख लीजेगा effect of density effect of density लिख लीजेगा for the same temperature and pressure for the same temperature and pressure velocity of sound decreases decreases on increasing density velocity of sum decreases on increasing density and yc versa and yc versa and yc my brother versa वरश्षा यह देखो V-Inversity Proportionate टो लिख लेना ठीक है ठीक है V-Inversity Proportionate अंडरूट रो लिखना है तुम रो लिख रही हो खाली दिवानी हो गई हो कि अगदम बोला जाएं देखिए बहुत ध्यान से सुनिएगा आप सब पढ़े लिखे हैं मेरी जानकारी में आप सब समस्दारी धोका किसी को भी हो सकत है आवाब देखिए एक बास सुनिएगा हम लोग ना साउंड और musical sound से related कुछ terminology पढ़ेंगे ताकि हमारे आगे की पढ़ाई में जो sound आए हम उसको समझ सके तब heading डालिएगा ज्यादा कुछ है नहीं छोटी छोटी बाते हैं जान लेना है terms related with terms related with sound and musical sound एफ्याद साउंड और ठीक है ऑफ्याद कूलें चलिए बतायजे आधे का मीश्री आखिए का मेरी बात सबसे पहले हम यहाँ पर प्रिक्वेंसी के आधार पे तीन तरह की साउंड हम पढ़ते हैं कोई भी साउंड हो तीन तरह की क्योंकि हम सब मनुश्य हैं I'm sorry बेहन हम सब मनुश्य हैं तो मनुश्यों के लिए है यह जो भी बात है अरे पड़ कॉन रहा है मैटे तुम बाहर छट गई हो साउंड होती जिसको कहते sentir so अब यह infraction and sound क्या होती एसी साउंड जिसकी फ्रिकेंसी लेस दैं जिसकी फ्रिक्वेंसी frequency less than 20 hertz है उसे हम क्या कहते हैं infrasonic sound दूसरी होती है audible sound audible किसके लिए होगी मनुष्यों के लिए audible sound हमां हमको जो audible होती है उसकी frequency 20 hertz से जादा होगी और 20,000 hertz से कम होगी 20,000 ठीक तो यह कहलाती है audible sound infrasonic हम लोग नहीं सुन सकते चीटियां मगर सुन लेती ठीक आपसे बाते करने हैं पता नहीं चला है इसका आटा चोरी करके ले जाना है आदमी को हवाई नहीं लग रहा है कानी नहीं है ऐसे हमारे ठीक उसी तरीके से हमारे पास कौन सा है ultrasonic sound कौन सा है ultrasonic sound अब यह ultrasonic अब जिससे आप ultrasonic sound कराते हैं यह वही है ultrasonic sound से ही आप ultrasonic sound कराते हैं यह ऐसी sound है जिसकी frequency greater than 20,000 Hz है जो आप ultra sound कराते हैं वो ही है ultra sound तो ultra sound आपके पेट में भेजी जाती eco effect पे काम करती है वो वहाँ से टकरा के लोटती है और वो फिर device detect कर लेता और उससे image create करता है और वो जो image होती है वो एक rough image होती है जिससे हम अंदाजा लगा लेते हैं कि यह इमाम का हुआ चिमगादर वो भी ultrasonic sound produce करता है जब उड़ता है तो हमें सुनाई नहीं देगा चाहिशी बात है और वो eco radar technology पे काम करता है जैसे उड़ आए तो ultrasonic produce कर रहा है जैसे ही कोई ultrasonic टकरा के आ जाएगी समझ जाएगा आगे obstacle मुड़ जाएगा अरे हाँ ना समझ में नहीं आया यह सवर नो clear है तो ultrasonic अब जो लोग नहीं बोलते हैं मैं उन्हें चमगादर बोलता हूँ इसी लिए क्योंकि पता नहीं वो बोल नहीं मुझे सुनाई ना दे रहा लिखे तो क्या आप ultrasonic, infrasonic और sonic समझे sonic मतलब audible और sonic से जो उपर हो गया ultra और जो नीचे हुआ वो infra infra मतलब below और ultra मतलब उपर यह किसी भी sound के लिए इस्तमाल होने वाले शब्द है समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है मैं बोलूँ आगे इसी को लिखने में लोग 6 घंटा लगाएंगे लाल कलर का पेन निकालेंगे बड़ा grader वाला निसान लगाएंगे फिर हरे कलर से बीच वाल लिखेंगे यह sound लिख रहा है माईटो कांडिया बना रहा है समझ में नहीं आ रहा मेरे जल्दी करो बोला जाएं चोटी चोटी गंबा अब sound के लिए एक और दूसरा शब्द इस्तमाल यह किसी भी sound के लिए इस्तमाल होने वाले शब्द राइट और उसका नाम है pitch of sound क्या नाम है pitch of sound pitch of sound देखिया pitch का संबंद होता है कि कौन सी आवास कितनी sharp है या कितनी flat है यह किसको बताती है sharpness या flatness of sound को अब यह sharp और flat क्या होती है sharp का मतब थोड़ी कड़ी आवाद होगी हमारी कानों को टंटंटंटंट लगेगी shrill होगी अंग्रेजी में shrill कहते है है ना तो यह किस चीज़ के लिए होती है sharpness या फिर इसको shrillness कहते है shrill shrillness और flat sound flatness कितना flat sound है मतलब आवाज भारी है और कितनी आवाज महीन है पतली है अरे आम बोल चल की भाशा है मता रहे है flatness है ना तो flatness को grave बोलते है कितनी grave है या कितनी shrill है right अब जितनी grave sound होगी जितनी flat sound होगी पहली बात तो आवाज उतनी भारी होगी और दूसरी बात यह है कि वो हमारे कानों को उतना ही कम चुभेगी हमारे हमको panic नहीं करेगी जितनी shrill voice होगी जितनी sharp voice होगी उतनी हमारे कानों को panic करेगी जैसे share की roaring है roaring of lion roaring अच्छा यह concern होती है frequency से किसे? अरे रुको भाईया concerned with concerned with frequency concerned with frequency समझ मां गया है? अगर कोई shrill है अगर कोई shrill sound है shrill sound का मतलब हो गया high frequency high frequency ठीक? और अगर कोई grave sound है तो फिर इसका मतलब यह low frequency sound है low pitch low frequency हम बोलेंगे high pitch low pitch clear? मेरे भाईयों बैनों जैसे मान लीजिए आप roaring of lion की बात करते है roaring of lion roaring of lion शेर का दहाड़ना यह grave sound होता है कैसा sound है? grave flat sound होता है आप बहुत तेज शेर दहाड़ा होगा बहुत तेज चिल लागा पर आपकी कानों में चुबेगी नहीं वावाज समना रहा है? चुबती नहीं है उसी तरीके से male voice है जो खास कर यह देखो हर male पर लागू नहीं होती ठीक है? पहले मैं यह बात बता दूँ तो male voice जो होती है वो भी grave होती कैसे होती है? grave यानि flat होती male voice भी कानों में चुबने वाली नहीं होती है समना रहा है? लेकिन अगर आप mosquito की आवाज से देखोगे किसकी? mosquito की voice mosquito जो भीन मिनाता है mosquito voice तो नहीं कहना चाहिए लेकिन मैंने लिख दिया है mosquito की आवाज mosquito की आवाज जो होती है वो श्रिल होती है भाईया कान में एक मच्छर अगर चला जाए तो आपको नीद नी आएगी क्यों हो कानों में बहुत चुबेगी ठीक उसी प्रकार से अगर मैं female voice ले लू कौन सी voice? female voice female voice भी श्रिल होती है कानों को चुबने वाली होती हाँ ये बात सच है दो महिलाएं बात कर रही हो निश्चित तोर से आपको लगेगा कोई लडाई हो रही है मैं सज बता रहा हूँ कई लोग को कि ये माननेता हैं ये मानते हैं consideration है physics नहीं पढ़े है मेरी class तो करते नहीं कि उन्हें ये लगता है कि जितने announcements हैं वो female इसलिए करती है कि female की आवाज बहुत मधूर होती ऐसा नहीं female की आवाज बहुत करकश होती है शृल होती है कानों को तुभने वाली होती है इसलिए announcements female करती है अब आपने कभी अगर local railway station पे गए हो जहां पर कभी computer meter खराब हो जाता है आपने गए हैं कभी अब वहाँ पर अगर announcement हो रहा होता है तो गलती से station master करना पड़ता है या किसी होगा करना पड़ता है तो आपको वो announcement समझ में नहीं हाता वो ऐसे announcement करता है यादरी कर कि बेदें देंदी अगर फिंदी चले गाई जाटी चले गाई पता नहीं क्या हो रहा था अगर दिमाग लाना पड़ता है कौन सी गाड़ी के बारे में कह रहा है आद्मी पिमेल यादरी कर कि प्याद है अंदर यादरी कर आने वाली में बैठना था जाने वाली बेठके चला गया आप समझ रहे ही थी तो बात मानों देखे हृस यसी लिया महिलाओ की आवाज इस्तेमाल की जाते यदि आप समझते हैं कि बहुत मदूर होती है तो ऐसा नहीं जिनका रिचार्च कोपन रात के नो से 10 से अपर चेता काम करता है उन्हीं के लिए मदूर होती है महिलाओं की आवाज मधुर नहीं होती, भगवान उनको ऐसा बनाया है, यह मेरा फॉल्ट रही है, तो श्रिल और हाँ, अच्छा अब मगर पुछा जाए मच्छर फीमेल में कौन ज्यादा श्रिल है? इनके लिए गाना बनता न छेड़ो हमें हम सताए हुए हैं, क्यारा फीमेल, अरे मच्छर कदे, फीमेल कहान में आकी बोले की तो जाग जाओगे क्या, क्यारे एक बार बोल की तो देखें, आप नहीं समझ रहे हैं, समझ रहे हैं? तो this is all about the pitch, voice, pitch of voice, right? तो high pitch, low pitch का समझ फ्रिक्वेंसी से एक ही प्रश्ण बनता है कि pitch का समझ किसे हैं, हाला कि ये सब सबाला पूछे उच्छे नहीं जाते हैं, लेकिन मैं बता इसलिए रहा हूँ क्योंकि अब इसमें word आएगा कहीं ने कहीं, तो आप फिर pitch से परिशान ह जल्दी से इसको लिख लीजिए, pitch of sound, थोड़ा तेजी से लिखे, कई लोग pitch का मतब color अलग रख रहे हैं, आप sound का color अलग रख रहे हैं, वकील था जल्दी कर ये, ये किस वकील का कोट चोरी करके तुने बनवाया है? कोई तो था? जी, shrill होने का मतलब high frequency और grave होने का मतलब low frequency, male voice grave मिलेगी आप, flat sound होगी, that will not be करकश. इसलिए आप देखेंगे, जितने भी सूफी गाने, जिसमें लोग कहते हैं कि काफी सुकून है आवाज में, वो हमेशा male voice में मिलेगी, female voice में सुकून नहीं मिल सकता है, बहुत मुश्किल है, आप जो female भी song सुनता होगा, कोई गाना सुनता होगा, तो male voice में इसको सुकून मिलेगा, क्योंकि सुकून का मतब ग्रेफ मिलेगा, फ्लैट मिलेगा, female voice तो वही से, एक बार कहीं तांच छड़ दिया तो, टिम्पैनिक मेंब्रेन दोनों जुड़ जाएंगे, हाँ जी, यह देखें, roaring of loin and male voice, mosquito voice, mosquito voice नहीं होती एक्चुरी वो, वो तो क्या बोलेंगे, भिन बनाना, mosquito, तुम भी भिन बनाती हो, बहन, ऐसी तो बोलती हो भी, ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं, कल मुलाकात होती है, thank you very much. भी झाएंगे, क्या ब मुलाकात है, एक और रखते हैं, आप है झाल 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 आप बीस को करो के तो जितने भी करो के चार इससे माट लेना झाल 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 झाल